Hello friends, आज मैं आप लोगों को एक ऐसा gharelunuskhr बताने वाली हूँ और कुछ बहुत ही छोटे-छोटे से स्टेप्स बताने वाली हूँ जिनके ज़रिए आप लोगों के घुटनों की ग्रीस वापस आ जाएगी। और ये इतने छोटे नुस्खे हैं कि आप लोग जानते हुए भी इन्हें इग्नोर कर ही देते होंगे, लेकिन आज के बाद जब आप इन्हें अपनाएंगे तो आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएंगी। और ये प्रॉब्लम्स जो हैं ये सर्दी में और भी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। वैसे तो पहले टाइम में बहुत ज़्यादा उम्र जब हो जाती थी तब ये प्रॉब्लम आती थी, लेकिन आज के समय में ये प्रॉब्लम छोटी उम्र के लोगों में भी अक्सर देखने के लिए मिलती है। वैसे तो घुटनों में दर्द होने के कई कारण हो सकते हैं और बुढ़ापे में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है, लेकिन मेन कारण है जब घुटनों में ग्रीस ख़त्म हो जाती है तब घुटनों का दर्द और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से चलना फिरना उठना बैठना यानी कि घुटनों से रिलेटेड सारे मूवमेंट बहुत ही ज़्यादा परेशान करती हैं। और इस प्रॉब्लम को ख़त्म करने के लिए आप लोग एलोपैथिक और आयुर्वेदिक बहुत सारी दवाइयों का प्रयोग करते हैं, जिसकी वजह से आप लोगों को कुछ असर दिखाई नहीं देता है। तो उसके लिए आप बहुत ही छोटे-छोटे से उपाय करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो भी ख़त्म हो जाएगी और आप लोगों को बाहर की दवाइयों का सेवन भी नहीं करना पड़ेगा। घुटनों के दर्द से छुटकारा पाने के लिए आपको सबसे पहला काम तो ये करना होगा कि आप लोगों को बाहर का तला चिकना ये खाना खाना बंद कर देना है, क्योंकि इसकी वजह से जो हड्डियां हैं वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती हैं और जो कमज़ोरी की वजह से इनमें ग्रीस ख़त्म हो जाती है तो आप लोगों को घुटनों का दर्द फील होता है। लेकिन ये गलत खान-पान ही है जो युवाओं में भी ये परेशानी देखने को मिल रही है। जब आप लोग 40 की उम्र पार कर लेते हैं तब ये समस्या और भी ज़्यादा बढ़ने लगती है, यानी कि जो बुज़ुर्ग हैं उनमें हड्डियों के दर्द की समस्या, कैल्शियम की कमी या फिर घुटनों में ग्रीस खत्म होने की परेशानी हो जाती है, या आप लोग टेंशन बहुत ज़्यादा लेते हैं या आप लेट नाइट स्लीप करते हैं तब भी आप लोगों को घुटनों से संबंधित परेशानी हो जाती है। आप लोगों का पानी पीने का जो तरीका है वो बिल्कुल ही गलत है, आप उसमें सलाइवा मिक्स नहीं करते हैं, जिसकी वजह से आपको घुटनों की प्रॉब्लम हो रही है। घुटनों की ग्रीस ख़त्म होने का दूसरा कारण है बिजी लाइफस्टाइल की वजह से बाहर की चीज़ों का ज़्यादा सेवन करना, डब्बाबंद चीज़ों का ज़्यादा सेवन करना, जिसकी वजह से भी घुटनों की प्रॉब्लम आम हो चुकी है। तो आप लोगों को क्या करना है इसके लिए वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। आपको अपनी डाइट पर ध्यान देना है और अपनी डाइट में हरी सब्जियों को शामिल करना है। अब सर्दियाँ आ चुकी हैं तो आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में हरी सब्जियों का सेवन करना है और ये हरी सब्जियों में ढेर सारा न्यूट्रिशन होता है। दूसरी चीज़, आप लोगों को अपनी डाइट में ओमेगा थ्री शामिल कर लेना चाहिए और ओमेगा थ्री वॉलनट यानी कि अखरोट में भरपूर मात्रा में होता है। मैं आप लोगों को एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट जानकारी देती हूँ कि जो अखरोट गिरी वाले होते होते हैं उनमें ओमेगा थ्री कम मात्रा में होता है, लेकिन जो अखरोट साबुत होते हैं जिनके ऊपर छिलका होता है उनमें ज़्यादा मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। क्यों? क्योंकि जब इनका छिलका उतार दिया जाता है तब इनका जो प्रोटीन है और जो ओमेगा थ्री है वो धीरे-धीरे करके कम होने लगता है, क्योंकि इनका तेल धीरे-धीरे करके सूखने लगता है। लेकिन जब आप इन्हें यूज़ करते हैं उसी टाइम इनका छिलका उतारिए और इन्हें यूज़ कीजिए, आपको इससे ज़्यादा बेनिफिट होगा। इसके अलावा आप लोगों को दिन में एक बार एक कली लहसुन का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। इससे आप लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं घुटनों के दर्द की, जोड़ों के दर्द की, वो ख़त्म हो जाएंगी। इसके अलावा प्याज का सेवन भी आप लोग कर सकते हैं। गर्मियों में ही नहीं सर्दियों में भी आप लोग दोपहर के समय कच्चे प्याज का सेवन कर सकते हैं। आप लोगों को हरी सब्जियां जैसे कि मेथी, पालक, बथुआ, चौलाई, इस तरह की अगर आप लोग सब्जियां खाएंगे तब भी आप लोगों को घुटनों के दर्द में काफ़ी रिलीफ मिलेगा। अब मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आप लोगों को कौन-कौन सी चीज़ें चाहिए जिससे कि आपके घुटनों का, जोड़ों का दर्द बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। पहली चीज़ है हल्दी। देखिए हल्दी आप कोई भी ले सकते हैं, या तो आप लोग हल्दी का पाउडर जो नॉर्मल आपके घरों में यूज़ होती है वो ले सकते हैं, या फिर आप लोग जो कच्ची हल्दी आती है जो कि इस टाइम मंडी में इजीली अवेलेबल है, आप उसे भी ले सकते हैं। तो मैं आप लोगों को दोनों ही तरीके बताऊंगी कि आप लोग कौन-कौन से तरीके से इसको प्रयोग कर सकते हैं। पहले मैं आपको पाउडर बनाना बता देती हूँ। तो उसके लिए आप लोगों को हल्दी चाहिए 100 ग्राम, हल्दी का पाउडर चाहिए 100 ग्राम। इसके अलावा आप लोगों को 100 ही ग्राम मेथी चाहिए। मेथी कौन सी? जो नॉर्मली आप लोग किचन में ही यूज़ करते हैं, वो 100 ग्राम। और तीसरी जो चीज़ है वो भी 100 ग्राम चाहिए और वो है ड्राई जिंजर पाउडर, यानी कि सौंठ का पाउडर। इन तीनों ही चीज़ों को आप लोग बारीक पीस लें और पीस करके एक किसी भी कांच के जार में इन्हें भर करके रख लें। लेंगे कैसे वो मैं आप लोगों को अभी बताती हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ इसका दूसरा तरीका। तो आपको क्या करना है कि जो कच्ची हल्दी आती है उसे लीजिए, उसके छिलके उतार करके और उसको कस लीजिए और फिर एक जार में भर करके रख दें। इसके आप लोगों को अदरक लेनी है और अदरक के भी छिलके उतार कर और उसको भी कद्दूकस करके और एक जार में भर कर रख दें, यानी कि इन दोनों को मिक्स करके रख दें। और खाते टाइम यानी कि जब आप लंच करते हैं तो उस टाइम इसमें से एक चुटकी लीजिए और उसे अपने लंच के साथ में खा लीजिए। तो ऐसा अगर आप लोग करेंगे तो आपकी परेशानी हो जाएगी ख़त्म।
और दूसरी चीज़ जो मैंने आपको पाउडर बताया था वो आपको रात के समय में दूध के साथ लेना है। कितनी मात्रा लेनी है इसकी आपको एक चौथाई चम्मच लेनी है। इसको कोई भी ले सकता है, बुज़ुर्ग, लेडीज़, जेंट्स। इसके अलावा आप लोगों को नारियल पानी का भी सेवन करना है दिन में एक बार। अब आप कहेंगे कि सर्दियां हैं और नारियल पानी ठंडा होता है, तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि नारियल पानी की तासीर भले ही ठंडी होती है लेकिन इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। और मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि जब आप लोग नारियल पानी का सेवन सुबह 11 बजे से पहले धूप में बैठ कर के करते हैं तो इसके जितने भी पोषक तत्व हैं आप लोगों को मिलते हैं, लेकिन इससे होने वाली परेशानियां आप लोगों को नहीं होती हैं। तो ये सारी ही चीज़ें अगर आप अपनाएंगे तो आपको होने वाले दर्द या किसी भी तरह के दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा। उम्मीद करती हूँ वीडियो आप लोगों को यूज़फुल लगेगी और अगर यूज़फुल होती है तो प्लीज़ इसे कर दीजिएगा लाइक। और अगर आप लोग आए हैं मेरे चैनल पे पहली बार तो इसे subscribe करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें।